कोरोना को लेकर पिछले दस दिनों से ओपीडी सेवाएँ बंद है पूरे देश भर की। आज हमारे साथ काशी हिंदू विश्वविद्यालय चिकित्सा विज्ञान संस्थान के हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर ओम शंकर मौजूद हैं। हम इस विषय पे उनसे वार्ता करेंगे। हम उनसे जानना चाहेंगे कि क्या वजह है कि ओपीडी सेवाएँ शुरू नहीं हो रही है। तो डॉक्टर साहब, आप बताएँ कि क्या वजह है कि ओपीडी सेवाएँ शुरू नहीं हो रही हैं, जबकि कल ये बात हो चुकी थी, कल ये बात आ भी रही थी कि आज से सारी ओपीडी सेवाएँ शुरू हो जाएँगी।
जी, बहुत सही आपने बोला और मुझे भी पूरा यकीन था जिस तरह से सरकारी तंत्र के तरफ से ये आदेश लगता था कि है कि ओपीडी सेवाएँ शुरू होगी, चाहे वो निजी क्षेत्रों का हो या फिर सरकारी अस्पतालों में हो, बीएचयू जैसे सरकारी, एम्स जैसे सरकारी अस्पतालों में हो। लेकिन हमें लगता है कि या तो इसमें अभी तक प्रॉपरली सभी अस्पतालों को कम्युनिकेट नहीं किया गया है, या जो प्रशासन है वो बहुत स्ट्रांगली इसको इन्फोर्स कराने के लिए तत्पर नहीं दिखती है। तो हमें लगता है कि या फिर चाहे रणनीतिक कम्युनिकेशन कहीं-कहीं कोई गैप है जिसकी वजह से ये ऐसा नहीं हुआ है। दूसरा जो एक बहुत बड़ा मसला जो एक चिकित्सक होने के नाते भी मैं देखता हूँ, तो चिकित्सकों के अंदर भी एक भय है। उनको लगता है कि सरकार हमें एक ऐसी सेवा करने के लिए कह रही है और बिना कोई प्रोटेक्टिव इंस्ट्रूमेंट दिए हुए, जिसमें उनके जान जाने का खतरा है। तो अंदर से चाहे वो निजी चिकित्सक हो या सरकारी क्षेत्रों में काम करने वाले चिकित्सक हों, वो अंदर से सहमे डरे हुए हैं, ना चिकित्सक बल्कि और भी स्वास्थ्यकर्मी जो स्वास्थ्य से रिलेटेड हैं। तो इसमें आ, आ, दूसरी ये समस्या है, इस समस्याओं को हमें लगता है कि आ, सरकार को एक तो क्लियर इंस्ट्रक्शन जितने भी चाहे सरकारी या प्राइवेट या निजी जिसको आप कहते हैं, उन आ, में काम करने वाले चिकित्सकों को और निजी क्षेत्र के मालिकों को स्ट्रांगली एक मैसेज लिखकर भेजना चाहिए कि आज हमारा देश एक गंभीर समस्या से गुजर रहा है और ये वैसे ही है जैसे कि आ, किसी देश के ऊपर जो है आ, बाहरी देश द्वारा हमला कर दिया जाए और उस देश की सेना जो है वो आ, लड़ने की या तो स्थिति में नहीं है या लड़ना नहीं चाहती है या मृत्यु के डर से वो भागना चाहती है। देखिए क्या है कि हर युद्ध में कुछ न कुछ जाने जाती हैं और मुझे लगता है कि मैं चिकित्सक हूँ, मैं चिकित्सकीय पहलुओं को, उनके चीज़ों को भी समझता हूँ और उनके द्वारा जो जायज़ मांगे हैं जैसे कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होने चाहिए, उनको ग्लव्स मिलने चाहिए, उसको एन नाइन्टी फाइव मास्क मिलने चाहिए और अदर हेल्थ स्टाफ्स को भी ये मिलना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है और ये उनकी बहुत ही जायज़ मांग है।
और दूसरी बात यह है कि इस डर को भगाने के लिए जब तक, जब अगर उनके पास हथियार होगा तो हौसला भी ज़्यादा होगा। दूसरा ये है कि चाहे हम चिकित्सक भले ही हों, हम अस्पताल में नहीं भी जाएं तो कोरोना जब कम्युनिटी में फैलेगी तो एक न एक दिन हमें भी होगी। अगर हम उसका कंट्रोल नहीं करते हैं तो वो भी हमारे लिए जानलेवा हो सकता है। कि ज़रूरी नहीं कि हम अस्पताल में ही कोरोना से कंट्रैक्टेड होकर अपने आप को बीमार कर सकते हैं और अपनी जान गंवा सकते हैं, लेकिन चिकित्सकों को भी ये सोचना और हेल्थ प्रोफेशनल को भी सोचना है कि ये समाज में जब बीमारियां फैलेगी तो हम लोग भी समाज का एक हिस्सा हैं और एक न एक दिन वो बीमारी हमारे पास भी आएगी अगर सही समय पर सही तरीके से नियंत्रित नहीं की गई तो।
नहीं, जैसे लगता है कि ओपीडी सेवाएं बंद है, दस दिनों से बंद है, कितनी ज़रूरी है? एक कोरोना का एक बड़ा संकट इस देश में है और चल रहा है इस समय, लेकिन उसके मुकाबले पैरेलल अगर देखें तो क्या ओपीडी सेवाएं ज़रूरी नहीं है?
आ, बहुत सही आपने सवाल, नहीं नहीं बहुत ज़रूरी है, इतनी ज़रूरी है कि मैं आपको बताऊं, अभी तक कोरोना से हमारे देश में मुश्किल से 35 लोग मरे हैं और इस देश में रोज़ अगर हमारी सारी आ, सेवाएं, स्वास्थ्य स्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर काम करती हैं, ओपीडी, इंडोर, इमरजेंसी सारी काम करती हैं, तब इस देश में रोज़ पैंतीस हज़ार लोग मर जाते हैं, पैंतीस हज़ार, थर्टी फाइव थाउजेंड।
कितनी ज़रूरी है ओपीडी सेवाएं?
और अगर आप इलाज नहीं करें तो मुझे लगता है कम से कम इतने लोग और इलाज के अभाव में रोज़ मर जाएंगे, क्योंकि अलग-अलग तरह की गंभीर बीमारियां रोज़ होती है, जैसे हार्ट अटैक होता है, ब्रेन स्ट्रोक होता है, किसी को हार्ट फेलियर होता है, किसी की शुगर कंट्रोल नहीं होती, किसी को ब्लड प्रेशर बढ़ने से परेशानी है, अन्य इन्फेक्शन भी दूसरी तरह के इन्फेक्शन है जो कोरोना वायरस नहीं है, जो दूसरा वायरस है, दूसरा बैक्टीरिया है, उसके इन्फेक्शन से, जैसे इमरजेंसी में आज बहुत दुख की बात है कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जैसे अस्पताल में आईसीयू सेवाएं बंद है। ये तो बहुत ही गंभीर,
ये ये किसके निर्णय से हुआ? ये आईसीयू सेवाएं अगर यहाँ बंद है, क्या सरकार का ये इंस्ट्रक्शन है, कोई सरकार का कोई दिशा निर्देश है, या विश्वविद्यालय ने अपने आप किया है इसको?
ये, ये तो
ये
मुझे तो नहीं लगता है कि सरकार इस तरह से कोई आदेश दी होगी। अगर जो भी ये निर्णय होगा ये लोकल स्तर पे भी होगा। और एक बड़ा ही आज जो है मुझे लगता है कि मैं थोड़ा सा करवा बात कह रहा हूँ, लेकिन ये जो यस मैन कल्चर है ना, ये इस देश में जो वॉइस ऑफ डिसेंट है ना, उसको ख़त्म करने की जो प्रवृत्ति है, यस बॉस यस बॉस, इसकी वजह से सरकार को गलत तरीके से ये दिखाने के लिए कि हमारे पास इतने वेंटिलेटर है और इतने आईसीयू, मैं तैयार हूँ, मैं पूरा एकदम सभी कोरोना से लड़ लूँगा। कोरोना से लड़ने के लिए नहीं, बल्कि कोरोना के अलावा, कोरोना में तो कब उनकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं, रोज़ उनके अभाव में कम से कम 15-16 लोगों को जो मदद मिलती वो रुक जा रही है। और ऐसे लोग जिनमें से कुछ को बचाए भी जा सकते थे, वो लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। ये अमानवीय कृत्य है और जब दूसरी और भी समस्या है, जैसे सरकार को ये कहा जा रहा है कि इमरजेंसी सेवाएं चालू है, इमरजेंसी सेवाएं चालू है, बट मैं जानना चाहता हूँ कि इमरजेंसी में किस तरह के कितने सक्षम डॉक्टर बैठते हैं, क्या वो इतने सक्षम डॉक्टर हैं और इतने लोगों को देख सकते हैं जितने लोगों की समस्या होती है? दस हज़ार लोग आम दिनों में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में आते हैं। मैं मानता हूं कि उसमें आठ हज़ार लोग हो सकता है कि ऐसे हों जिनको कि हम नॉन इमरजेंट कह सकते हैं, जिसको रेगुलर पेशेंट कह सकते हैं, जो फॉलो अप के लिए आते हों। लेकिन मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि 2000 और 1500 कम से कम ऐसे लोग रोज़ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में आते हैं जिनको गहन जांच और तुरंत इलाज की आवश्यकता है और जिनमें से कई लोगों की जान खतरे में है। तो इतने लोग आज कहाँ हैं?
इस काम को अगर इमरजेंसी सेवाओं को देख लें हम और उसमें उतने लोगों को वो सुविधा उपलब्ध नहीं हो सकती, इस, इस पूरे इस ओपीडी के बंद होने से लेकर उसकी शुरुआत कैसे ये फिर शुरू हो, क्या सुझाव है आपका, कैसे होगा?
आज जो इस देश की समस्या है, एक समस्या कोरोना की है और दूसरी समस्या नॉन कोरोना से की है, यानी जो कोरोना से अलग बीमारियां हैं, जो स्वास्थ्य की गंभीर समस्याएं आम आदमियों की है, वो वाली समस्या है। तो इसको कंट्रोल कैसे करेंगे और किस तरह से इसको नियंत्रण किया जाए? बहुत सही आपने सवाल पूछा है। इसका जवाब मेरी तरफ से ये है कि इसमें कई किरदार होंगे। पहला किरदार, सबसे बड़ा किरदार जो है वो इस देश की सरकार और राज्यों की सरकार और लोकल लेवल की सरकार, जिस तरह से फंक्शनरी है, उनका, उनका जो योगदान है वो बहुत महत्वपूर्ण होगा। उनकी भूमिका क्या होगी? उनका सरकार का काम है कि जिस सेना को आप लड़ने के लिए भेज रहे हैं उनको हथियार दें, ये सरकार का दायित्व है। यानी डॉक्टरों के लिए आप पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स दीजिए, एन नाइन्टी फाइव मास्क दीजिए, उनके लिए ग्लव्स दीजिए, सैनिटाइज़र दीजिए और उनके प्रॉपर केयर के लिए गाइडलाइन फ्रेम करिए जो कि उनके पास अवेलेबल हो और जो जिनको वो फॉलो करें। और आप दूसरी बात क्या कर सकते हैं कि आप हर मरीज को इंटरटेन नहीं करें। जैसे जितने भी आयुर्वेद में आज मरीज दिखाने आते हैं या बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, उसको हम नॉन इमरजेंसी कह सकते हैं और वैसे मरीज जान नहीं गंवा सकते। तो हम ये आम जनता को सूचना दे दें कि आप आयुर्वेद विभाग में अभी दिखाने नहीं जाएं, क्योंकि वो नॉन इमरजेंट कंडीशन है और ऐसे कंडीशन में किसी की जान नहीं जाएगी। अगर कोई आयुर्वेद की दवा ले रहे हैं तो वो अपना मंगा मंगा कर खाते रहें, उनके लिए यहाँ अस्पताल आना ज़रूरी नहीं है। जैसे मान लिया जाए आँख में आप चेक कराने जाते थे, अपने पावर चेक कराने जाते थे या कान की सफाई कराने जाते थे, तो ये नॉन इमरजेंट कंडीशन है। ऐसे कंडीशंस को हम अवॉइड कर सकते हैं, इसके लिए ओपीडी चलाने की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन किसके लिए ज़रूरी है? जैसे सुपर स्पेशलिटी क्लिनिक है, जो अभी सुपर स्पेशलिटी बिल्डिंग अपना चला है, जितने भी ये हैं, चाहे हृदय का हो, किडनी हो, लीवर हो, यूरोलॉजी हो, अलग जितने भी बर्न हो, इस सभी तरह के अस्पताल की सुविधाओं को तुरंत रिस्टोर करने की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसी चीज़ों से यहाँ हज़ारों लोग प्रतिदिन मर रहे हैं और अगर हमने इसके लिए कोई उपाय नहीं ढूंढा तो कोरोना से तो आगे आने वाले समय में मरेंगे, लेकिन इससे अभी मर रहे हैं और इससे और तेज़ी से आगे और जितने दिन आगे बढ़ेंगे वो मरेंगे। उसके बाद क्या है कि सरकार को किस तरह की और स्ट्रैटेजी चलानी चाहिए। जैसे मेरा सुझाव है इस इस संदर्भ में, मैंने आ, ऐसा सजा दिया है कि या देना चाहूँगा मैं सरकार को कि आप हर ज़िले से कलर कोडेड एक बस चलाइए या दो बस चलाइए या तीन भी बस चलाइए, जितने भी मरीज हों उस उसके अनुसार आप अपने उसका निर्धारण कर लें। वो बस कलर कोडेड क्यों हो? क्योंकि और आ, कि कोरोना के मरीज बिना कोरोना वाले मरीज में मिक्सड अप ना हो जाए, एक दूसरे को रिस्क पर नहीं लाएँ और वो फैलाए नहीं। और एक जहाँ पर आप बस जहाँ ले जाएँ उससे पहले ही जो एंट्री हो वहीं पर आप इसका स्कैनिंग करें, थर्मल स्कैनिंग। और थर्मल स्कैनिंग में जिसका भी टेम्परेचर बढ़ा हुआ पाया जाता है और सर्दी खांसी बुखार है, उसको लाल वाली बस में या लाल पट्टे वाली बस में बैठाएं। दूसरा तरह का मरीज वो होगा जो बुखार तो है लेकिन उनको कोरोना वाला बुखार नहीं है। कोरोना बुखार के पांच क्लिनिकल क्राइटेरिया हैं, वो वहाँ के लोगों को कम्युनिकेट किया जाए, नहीं तो रिटर्न रूप में दिया जाए कि ये ये पूछें, अगर उनको बुखार है तो, अगर ये ये नहीं है तो उनको येलो वाले जोन में बिठाएं, यानी कि ये डाउटफुल हैं, ये कोरोना नहीं है लेकिन फिर भी ये कोरोना हो सकते हैं, इसलिए उनको डाउटफुल यानी येलो बस में या येलो पेंटेड आगे में या बोर्ड लगाया हुआ बस में बिठाएं। तीसरी तरह के आप जो मरीज हैं जो इन दोनों तरह के नहीं हैं और उसमें हृदय के मरीज हैं, किडनी के मरीज हैं, लीवर के मरीज हैं, सांस की बीमारी के अन्य मरीज हैं, ब्रेन स्ट्रोक के पेशेंट हैं, या उनके हर के साथ में एक अटेंडेंट को अलाउ करें और इसके साथ वहीं से आप स्क्रीनिंग शुरू कर दें मरीज को। मरीज को बंदी करके आज जो हम सभी पुलिस वालों को आदेश दे दिए हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट पूरे देश में ये आदेश जाना चाहिए कि जो भी आदमी पर्चा दिखाता है और इलाज की बात करता है, हम मानते हैं कि कुछ लोग दुरुपयोग कर सकता है इसका, लेकिन दुरुपयोग किस चीज़ का नहीं होता, इसकी वजह से उसका इम्प्लीमेंटेशन लार्जर बेनिफिट के लिए नहीं किया जाए, ये गलत है। अगर किसी बड़े काम से सौ आदमी को फ़ायदा हो और दो आदमी को नुकसान, जैसे हम दवा भी देते हैं तो हमें पता है कि इस दवा का साइड इफेक्ट होता है, उस दवा लिखी होती है कि जितनी भी दवाएँ हैं all the drugs are poison in higher doses, तो इसका मतलब क्या हम दवाएं देना बंद कर देंगे? नहीं, हम जब भी काम करते हैं तो रिस्क बेनिफिट रेशियो लेते हैं। तो सरकार को ये आदेश देना होगा कि इस तरह के कर्फ्यू में उनके लिए जिनको कि या तो मरीज हैं या पहले से उन्होंने दिखाया है और वो गंभीर मरीज से, बीमारी से पीड़ित हैं, तो उसको जाने के लिए पुलिस को लाठी डंडे का प्रयोग तो वैसे भी नहीं करना चाहिए। ये लाठी डंडे का खेल नहीं है, यह अब आम पब्लिक से डीलिंग का खेल है। उसके बाद उनको वहाँ तक पहुँचाए जहाँ तक बस मिलेंगे, उस बस से वो हॉस्पिटल तक आए, हॉस्पिटल के जहाँ वो आ, कटती हैं पर्चियाँ उसी जगह फिर से उसका स्क्रीनिंग हो जाए। हम तो कहेंगे कि सरकार को अलग-अलग तरह के इन्फेक्शियस और नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ हॉस्पिटल को आज से सेपरेट करना चाहिए, ताकि जो वो सो कॉल कोरोना के संभावित मरीज हैं वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जैसे अस्पताल में नहीं आए, वो इन्फेक्शियस डिजीज़ हॉस्पिटल में डायरेक्ट जाए और वहीं पर उसका या कोरोना अस्पताल आप उसका नाम रख दीजिए, वहाँ पर जाके आप उनका इलाज करिए, करवाइए और उन पर ध्यान दीजिए, वो टोटली अलग कर दीजिए। बाकी जो पीले वाले बस की और लाल वाले बस की है वो अन्य अस्पतालों में उनकी एंट्री कराइए, लेकिन जहां पर्चा बनता है वहीं पर दो तरह के पर्चे बनाए, एक लाल ये हरे कलर का, एक पीले कलर का। जो डाउटफुल है उसको भी आस, आप स्क्रीनिंग करिए अस्पताल में लाकर, और जो ग्रीन पर्चे वाले हैं उसको आप अन्य सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक में जाने दीजिए। तो इससे क्या होगा कि आप आसानी से मरीजों को यहाँ तक इलाज के इलाज भी मिलेगा, आपका कोरोना केयर की पूरी वो जो अपनी गाइडलाइंस है वो भी मेंटेन रहेगी, वो हम आम आदमियों से मिक्सअप नहीं होंगे, लोगों को नहीं फैलाएंगे। और तीसरी बात क्या होगी कि आप, मेरा मानना है कि पूरे देश में हर, जैसे लखनऊ से एक ट्रेन चलनी चाहिए दिल्ली के लिए या बनारस के लिए, तो इसको एक ट्रेन ही चलाइए आप, लेकिन सबको कनेक्ट करिए और उनका पर्पस सिर्फ मरीजों को ले जाना ले आना, या इस तरह के एसेंशियल किसी इमरजेंसीज में किसी को जाना है, किसी की मृत्यु हो गई है, इस तरह का, इस तरह के ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक ही आप ट्रेन चलाइए और उसको आप स्ट्रांगली चाहे पुलिस द्वारा या सीआरपीएफ द्वारा, चाहे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स द्वारा, जैसे भी आप उसमें लोगों के संचालन को गाइड करें और उनके डब्बे को भी आप इन तरह के कोडिंग कर दें, जैसा कोडिंग हमने बताया कि लाल कोडिंग, हरी कोडिंग, येलो कोडिंग, और उसमें किसमें कौन बैठेंगे इसके लिए पहले से उसको स्क्रीन कर दे ताकि एक दूसरे से वो मिक्सड अप ही ना हो। तो ये एक समस्या है, मतलब समाधान है समस्या का। ऐसा मतलब आ, ये मतलब आ, मैं कहूँगा कि अभी जो हम जैसे आ, उस तरह का इलाज कर रहे हैं, जैसे किसी आदमी को पता चला कि कोई बीमारी हो गई है और मैं गंभीर रूप से आ, बीमार हूँ, तो हमारी बीमारी को मारने के बदला हमें मारने का दवा दे दिया जाए कि इससे ना रहेगा बांस ना बाजेगा बांसुरी।
आज जो लॉकडाउन नॉन सेलेक्टिव और ब्लैंकेट है, ये वैसे ही है जैसे अगर मुझे बीमार, बीमारी हो जाए तो मेरे बीमारी का इलाज करने के बदला मुझे ही मौत की दवा दे दी जाए। अगर किसी राज्य के अंदर दस, बीस, पचास क्रिमिनल हो, सौ क्रिमिनल हो, तो क्राइम दूसरे में ना फैल जाए, इसके लिए पूरे राज्य की जनता को आप जेल में घुसा दें, ये सही निर्णय नहीं है। और इससे ना सिर्फ हमें आर्थिक नुकसान हो रहा है बल्कि सामाजिक नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो रहा है और बेइंतहा मौतें हो रही है बिना इलाज के। और ऐसे में आज जो छोला छाप डॉक्टर तरह के जो लोग हैं वो इन गलत परिस्थितियों का दुरुपयोग करते हुए ना सिर्फ आम आदमियों को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं बल्कि इससे उनको अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट भी नहीं मिल रहा है और बिना इलाज के लोग हज़ारों रोज़ मर रहे हैं।
धन्यवाद डॉक्टर साहब। तो दोनों जरूरी है, डॉक्टर ओमशंकर का कहना है कि दोनों जरूरी है। कोरोना से लड़ना जितना जरूरी है उतनी ही जरूरी है ओपीडी सेवाएं, जो कि फिलहाल इस देश में बंद है।